तो हैप्पी होली फ्रेंड्स। तो होली आते ही हर घर में रंग बिरंगे पकवान बनने शुरू हो जाते हैं, मालपुआ, समोसा, गुजिया वगैरह वगैरह। तो इसलिए हम भी आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी, एकदम रस भरा, मुंह में जाते ही घुल जाने वाली मिठाई हम आपके साथ शेयर करेंगे, जिसे बनाना जितना ही आसान है ये खाने में उतना ही टेस्टी। आप जिसे भी खिलाएंगे वो आपसे इसकी रेसिपी ज़रूर से पूछेगा। तो चलिए अब हम फटाफट शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे हम लेंगे ब्रेड के स्लाइस, और आपको ब्रेड को क्या करना, आपके इसके चारों कॉर्नर को काट करके अलग कर देना है। तो आप जो ब्रेड के इस किनारे को काटते हैं तो आप इसका यूज़ भी कर सकते हैं, आप इसका ब्रेड क्रम्ब भी बना सकते हैं, आप इसे ग्रेवी को गाढ़ा करने के लिए भी ले सकते हैं या पकौड़े वगैरह में भी आप डाल सकते हैं। और इसके बाद इस ब्रेड को आप चार पीस में कट कर लीजिए। तो देखिए इस तरह से आप इसके चार पीस में आपको कट कर लेना है। तो इस तरह से हमने सारे ब्रेड को काट करके अलग कर लिया है। अब ये रेडी हो चुका है और ये देखिए हमने सबको इस तरह से काट लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ हमने तेल रख दिया, खूब अच्छे से गर्म हो जाए और गर्मा गर्म तेल में हमें जो है इस कटे हुए ब्रेड के टुकड़े को डाल देना है। और एक साइड से जब ये अच्छे से गोल्डन कलर का फ्राई हो जाए, बढ़िया क्रिस्पी सा, तो इसकी साइड को हम चेंज कर देंगे। तो ये देखिए दोनों तरफ से हमें इसी तरह से गोल्डन कलर का इसे फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे हमारे सारे ब्रेड फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे तेल से निकाल ले रहे हैं। तो आप तेल से निकालते जाइए, किसी छन्नी में रख दें ताकि इसका सारा एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। तो ये देखिए इस तरह से हमने सबको जो है छान करके अलग रख लेना फ्राई करके। इसी तरह से इसे एकदम कुरकुरा गोल्डन कलर का फ्राई करना है। और अब क्या करेंगे, हम पैन रखेंगे, इसमें डालेंगे हम एक कप चीनी और इसमें फिर डालेंगे आधा कप पानी और इसे हम जो है इसकी हम चाशनी बनाएंगे। तो हमें इसमें फिर हम इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर डाल दें, नहीं तो आप कूट करके इलायची को डाल दीजिए। तो यहाँ पे देखिए पाँच मिनट हो चुका है चाशनी को पकते हुए, अब बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। ये देखिए एकदम चिपचिपी सी जो है बन गई। इसमें कोई एक दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस एकदम गढ़ी गाढ़ी शहद की तरह से हो जानी चाहिए। और फिर देखिए अब ये चाशनी ठंडी हो चुकी है, एकदम हल्की सी गर्म होनी चाहिए। गर्मा गर्म चाशनी में हमें ब्रेड को नहीं डालना है। और जब हल्की ठंडी हो जाए तब हम इसमें जो है ब्रेड को डालेंगे और इस तरह से इसमें चाशनी में हम इसे अच्छे से डिप कर लेंगे।
और ये देखिए इसी तरह से हम जो है सारे जो है ब्रेड को हम इसमें एक बार डिप कर लेंगे अच्छे से। और जब ये थोड़ा सोक कर ले अपने अंदर चाशनी को तो हम इसे चाशनी से निकालते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया एकदम से ये रस भरी दिख रही है। बहुत ही बढ़िया बनती है ये मिठाई और बहुत ही बनाना भी इसे बहुत ही इजी है। आप इसे अपने होली के त्यौहार पे बनाइए या अगर आपके यहाँ कोई बर्थडे पार्टी हो या और कुछ भी हो तो आप इस मिठाई को बना सकते हैं। यकीन मानिए ये मिठाई सबको ज़रूर बहुत ही पसंद आएगी। तो ये देखिए हमने इसे निकाल लिया है और ये जो बची हुई चाशनी है इसका भी हम यूज़ करेंगे। इसे हम जो है एक अलग कटोरी में निकाल ले रहे हैं और हम बताएंगे इसे क्या करना है। फिर हम जो है पैन रखेंगे, इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा दूध, लगभग एक कप से आधा कप हम दूध डालेंगे और इसमें फिर डालेंगे हम 200 ग्राम हम खोया इसमें डाल देंगे और खोए को हमें इसके साथ अच्छे से पका लेना है। तो अच्छे से हमें इसके साथ पका लेना है कि खोया एकदम से इसके साथ क्रीमी टेक्सचर का हो जाना चाहिए। और ये जो बची हुई चाशनी हमने साइड में रखा था फिर हम इसमें डाल देंगे ताकि ये खोया है ये भी खूब बढ़िया मीठा मीठा सा हो जाए और इसे हम कुछ देर अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि खोया एकदम से गाढ़ा हो चुका है। बस अब हम इस स्टेज पे जो है गैस को बंद कर देंगे और फिर हम लेंगे कटोरी। तो हमने यहाँ पे चार कलर का हमें जो है खोए को बनाना है, तो चारों कलर में हम एक एक चम्मच डाल देंगे। तो ये बड़ा वाला चम्मच है तो इसमें हम खोए को डाल देंगे। इसके बाद हम डालेंगे खाने वाला फूड कलर। तो हम चार कलर का हम खोया बना रहे हैं, तो यहाँ हम सब में अलग-अलग चार कलर डाल देंगे। तो ये देखा हम देखिए हमारा ऑरेंज कलर बन करके तैयार हो चुका है और ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। और इसी तरह से हम चारों कलर बना करके तैयार कर ले रहे हैं। तो ये देखिए झटपट से हमारे चारों कलर बन करके तैयार हो गए और देखने में भी ये बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। और फिर हमें क्या करना, हमने जो फ्राई करके रखा हुआ था ये ब्रेड चाशनी में डिप करके इस पे हम जो है एक एक चम्मच अच्छे से इस पे लगा देंगे। तो हमें चारों तरफ नहीं, सिर्फ इसके एक साइड में ही इस तरह से लगा देना है। ये देखिए इस तरह से लगाने के बाद जो है हम क्या करेंगे, एक दूसरा पीस लेंगे और इसके ऊपर इस तरह से हम लगा देंगे। तो ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त, एकदम बहुत ही जो है मीठी मीठी हमारी ये मिठाई बन करके तैयार हो गई है। एकदम रस भरी है, देखते ही एकदम से मुंह में पानी आ जाएगा। तो इसी तरह से जो है हम सब पे जो है अलग-अलग कलर लगा करके रेडी कर ले रहे हैं।
तो आप इसे होली के त्यौहार पे ज़रूर बनाइए, ये देखने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा और खाने में भी बहुत ही टेस्टी। अगर आप चाहते हैं तो कलर नहीं डालिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये तो अच्छा दिखने के लिए होली के त्यौहार के जो है टाइम पे हमने बनाया तो इसमें थोड़ा हमने कलर डाला कि होली स्पेशल ये हमारी रेसिपी है। नहीं तो आप बगैर कलर के भी इसे बना सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा बनता है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होता है। तो ये देखिए हमारी यहाँ पे जो है ये मिठाई बन करके तैयार हो चुकी है और ये देख सकते हैं कि देखने में ये कितना अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, आप लोग को ये आज की रेसिपी कैसी लगी है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आप लोग को हमारी वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ आप लोग हमारी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। और आप हमारे चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो आप सबको भी हमारी तरफ से बहुत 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 हैप्पी होली। आप लोग भी अपने इस त्यौहार पे इस रेसिपी को बनवाइए और इन्जॉय कीजिए।